Hello students, welcome back to my channel. तो आज इस वीडियो में मैं एक इम्पोर्टेंट टॉपिक लेके आई हूँ आपके लिए, जिसका नाम है Set Theory। तो इस वीडियो में मैं आपको इंट्रोडक्शन क्लास कराने वाली हूँ Set Theory का। तो सेट किसे कहते हैं, किन किन कलेक्शंस को लेके हम सेट बना सकते हैं, सेट कितने टाइप के होते हैं और इसको किस तरह से हम सॉल्यूशंस करते हैं, ये पूरी जानकारी मैं आज इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ मुझे लाइक्स एंड कमेंट्स करना मत भूलिएगा। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो।
तो अगर हम Set Theory स्टार्ट करते हैं तो पहला क्वेश्चन हमारे दिमाग में आएगा, व्हाट इज सेट। तो set is a well defined collections of objects. ठीक है, वेल डिफाइंड का मतलब क्या होता है, अलग से जो हम एक ग्रुप में होता है और उस ग्रुप में कुछ वेल डिफाइंड कलेक्शंस होता है जिसमें कि आप एक ही तरह की, अगर मैं एक इंग्लिश अल्फ़ाबेट की बात करती हूँ तो इसमें अगर हम वावेल्स लेंगे तो वो जो 26 टाइप के अक्षर है एक इंग्लिश अल्फ़ाबेट में, तो उनमें से जो पांच हमने वावेल लिया है ये है वेल डिफाइंड। ठीक है, उसको हम एक सेट बोल सकते हैं। तो उसके बाद अगर हम लेंगे the collection of all even natural number less than 10, ठीक है, तो लेस देन 10 के अंदर यानी कि नेचुरल नंबर कहाँ से स्टार्ट होता है, 1 से। अगर हम 10 तक की नेचुरल नंबर लेंगे और वो 10 से इवन नेचुरल नंबर लेंगे और वो 10 से कम होगा तो वो क्या क्या होगा, 2 4 6 8। तो इसी तरह से वो एक वेल डिफाइंड हो गया है। अगर हम एक ग्रुप है वन, 1 से 10 तक की नंबर है और उसको हमें वेल डिफाइंड लेना है, जैसे कि हमने इवन नेचुरल नंबर कहा है, तो उसमें से हम अलग हो गया है कौन कौन सा नंबर, 2 4 6 8। तो इसी तरह से हम क्या करते हैं, सेट को हम बनाते हैं। जो कलेक्शंस होता है, कलेक्शंस मीन्स हमने जो लिया है 2 4 6 8, ये जो कलेक्शन होता है ये एक वेल डिफाइंड कलेक्शन होता है और उसको मिलाकर जो ग्रुप बनता है उसको ही हम सेट बोलते हैं। ठीक है, तो उसी तरह से अगर मैं लूँगी the collection of all beautiful girls in the India, तो, तो आप क्या उसको एक ग्रुप ले सकते हो, ले-, क्योंकि आपकी नज़र में कौन, कौन ब्यूटीफुल है और मेरी नज़र में कौन ब्यूटीफुल, ये कोई डिफाइन नहीं करता है कौन को, कौन सी लड़की ब्यूटीफुल है या अगली है। तो हमें स्पेसिफिक एक आइडेंटिफाई हम नहीं कर पाते हैं कौन सी लड़की ब्यूटीफुल है और कौन सी लड़की अगली है, तो उसको हम सेट नहीं बोल सकते, क्योंकि जिसको हम कलेक्ट नहीं कर सकते उसको हम सेट नहीं बोल सकते। जिसको हम कलेक्ट कर सकते हैं, अगर हम एक, मैंने एक सेंटेंस कहा और इस सेंटेंस में आपको क्या करना है, एक एक जो कलेक्शंस करना है, एक एक एलिमेंट्स को आपको लेना है, ले सकते हो, तो उसको ही हम एक ग्रुप बना सकते हैं। अगर मैं आपको बोलूँगी आपकी क्लास में जितने भी सारी लड़के लड़कियाँ हैं जिनकी एज 25 है, यानी कि 25 की एज की जो लड़की लड़कियाँ हैं उनका एक आपको ग्रुप बनाना है, तो आपको, आपको क्या करना है, इजीली आप इसको बना सकते हो। ठीक, आपकी क्लास में अगर आपसे ओल्डर जो है उनका आप एक सेट बनाओ तो आप इसको नहीं बना सकते कि एज के वाई, आपको एज मैंने नहीं बताया, आपको सिर्फ आपको ओल्डर बताया है। ओल्डर यानी कि अगली, ऑनेस्ट पीपल, इस तरह की जो वर्ड हम लाते हैं इसको किसी के स्पेसिफिक एक रीज़न नहीं होता है, स्पेसिफिक एक कलेक्शंस नहीं होता है इनका, इसीलिए इनको सेट नहीं बोल सकते। ठीक है, अगर हम एज लेते हैं, अगर हाइट लेते हैं, हाँ, तो उसको हम सेट बना सकते हैं। हाइट यानी कि नंबर होता है, कितनी हाइट, छः फुट या सात फुट, इस तरह की अगर आपको कोई भी कलेक्शंस देता है तो आप इसको कलेक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो अभी आते हैं what is set. Set is the well defined collections. ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ set is a well defined collections, well defined collections of objects. तो ये जो सेट हम बनाते हैं उसका कुछ हम सिंबल भी ले सकते हैं। अगर हम सेट को लेते हैं तो एक सेट को आ, हम कैपिटल लेटर में उसको सिंबलाइज करते हैं। Denote by we, we denote set by capital letter, capital letter, जैसे कि ए बी सी। आप कोई भी अगर सेट लेते हो उसको आप कोई भी कैपिटल लेटर से उसको सिंबलाइज करते हो। और अगर हम सेट के जो एलिमेंट्स होते हैं यानी कि जो कलेक्शंस हम लेते हैं उनको हम क्या करेंगे, स्मॉल लेटर में हम डिनोट करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ। तो जो कलेक्शंस हम लेते हैं सेट को उसको हम मेंबर्स भी कह सकते हैं और एलिमेंट्स भी कह सकते हैं। ठीक है, we denote elements by small letter, small letter. ठीक है, यानी कि ए बी सी आप कोई भी लेटर आप ले सकते हो।
अगर कोई भी सेट यानी कि ए बी स्मॉल लेटर एक सेट ए में होता है तो उसको हम किस तरह से उसको डिफाइन करते हैं, यानी कि उसको हम किस तरह से जो सेट जो होता है हमें किस तरह से लिखना है, ए बिलोंग्स टू ए, ठीक है। यानी कि ये जो ए का जो एलिमेंट्स है ये ए की जो सेट होता है इसमें है, यानी कि अगर मैं लूँगी ए एक सेट है और इसमें ए बी सी डी है, ठीक है, और इस तो हमें इसको किस तरह से लेना, अगर अलग अलग हम लिखेंगे तो आप इस तरह से लिख सकते हो, A belongs to A, B belongs to A, C belongs to A and D belongs to A. तो यानी कि ए बी सी डी जो होता है वो ए की सेट में उनका कलेक्शंस होता है, ठीक है। एलिमेंट्स जो है ए बी सी डी वो जो सेट ए में उसका कलेक्शन होता है, यानी कि ये सारी एलिमेंट ग्रुप सेट ए का होता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको क्या करना है, सेट को डिफाइंड करना है। तो जो सेट होता है वो टू टाइप ऑफ यानी कि दो मेथड से हम इसको डिस्क्राइबिंग कर सकते हैं। जैसे कि फर्स्ट मेथड जो है, यानी कि मैंने यहाँ पे लिख देती हूँ डिस्क्राइब, हम सेट को किस तरह से डिस्क्राइब करते हैं, यहाँ पे there are there are two type of two type यानी two method two methods of describing describing a set. तो एक सेट को हम दो मेथड में डिस्क्राइब कर सकते हैं। एक का जो नाम है वो है रोस्टर और टेबुलर फॉर्म, यानी कि रोस्टर और टेबुलर फॉर्म। और जो सेकंड है उसका है set builder form, set set builder form. तो ये दो मेथड में हम क्या करता है, डिस्क्राइब करते हैं सेट को। रोस्टर फॉर्म में भी डिस्क्राइब कर सकते हैं और सेट बिल्डर फॉर्म में भी डिस्क्राइब कर सकते हैं। तो जो रोस्टर फॉर्म होता है और list the member of bracket में उसको हम, तो in the roster form we list all the members of the set within bracket, यानी कि जो कर्ली ब्रैकेट है उसमें, and separated them by the comma, यानी कि हम जो सेट हम लेते हैं उसका जो हम एलिमेंट्स लेते हैं उसको हम कर्ली ब्रैकेट के अंदर रखते हैं और इसको हम किस तरह से लिखते हैं, कमा के, यानी कि A comma B comma C comma D, इस तरह से हम इसको डिफाइन करते हैं, ठीक है। इसको जो एलिमेंट्स होता है वो सारी एलिमेंट्स को हम क्या करते हैं, एक कर्ली ब्रैकेट के अंदर रखते हैं और एक एक जो मेंबर्स होता है यानी कि एक एक जो एलिमेंट्स होता है उसको हम जो सेपरेट करते हैं एक एक कॉमा से, ठीक है।
तो रोस्टर फॉर्म के मैं कुछ एग्जांपल यहाँ पे आपको दे देती हूँ, आप अच्छी तरह से समझ लेंगे। जैसे कि एक सेट है is equal to set of all factors, all factors of 24, यानी कि 24 ए की जो सेट होता है उसमें 24 की सारी फैक्टर रहता है। अ, सारी फैक्टर मीन्स 1 जो है 1 इंटू ट्वेंटी फोर तो 24 का फैक्टर 1 भी हो सकता है, 2 का फैक्टर 2 इंटू 12 24, 3 इंटू 8 24, 4 इंटू 6 24, तो 6 8 12 एंड 24, क्योंकि 24 को अगर 1 से हम मल्टीप्लाई करते हैं तो 24 आता है, 2 को 12 से मल्टीप्लाई करते हैं तो 24 आता है, 3 को 8 से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो 24 आता है, 4 को 6 से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो भी 24 आता है। यानी कि ये जो सारी, अ, नंबर्स हमने यहाँ पे लिखा हुआ है इसको हमने कॉमा के द्वारा हम इसको क्या कहते हैं, जो सेपरेट किया हुआ है। और इसको हम रोस्टर फॉर्म इसलिए बोले हैं क्योंकि हम इसको ब्रैकेट के अंदर और कॉमा से उसको सेपरेट करते हैं। तो यहाँ पे दिया गया है A equal to set of all factor of 24, यानी कि 24 की सारी फैक्टर जो होता है वो सेट ए के अंदर आना चाहिए। तो हमने क्या किया है, ब्रैकेट दोनों टाइप में दे दिया है और 24 की सारी जो फैक्टर्स है हमने यहाँ पे लिख दिया है, तो उसको हमने सेपरेट किया हुआ है कॉमा के द्वारा, ठीक है। आपको यहाँ पे ये लाइन हमने खींच के बताया है इसलिए क्योंकि आपको जो फैक्टर हमने बनाया है ये किस तरह से बनाया है ये आपको ये लाइन नहीं देनी है, सिर्फ आपको कॉमा देके उसको, अ, सेपरेट करना है, ठीक है। तो रेस्टर फॉर्म में अगर आप रोस्टर फॉर्म और या टेबुलर फॉर्म में अगर आप लिखते हो तो उसको इस तरह से लिखना है, ठीक है। तो सेकंड एक एग्जांपल में लेती हूँ। तो B is equal to, B is equal to set of all और sorry odd number, set of all odd number, odd number less than, less than 10, ठीक है। तो B का जो हमने सेट लेना है उसको हमने क्या करना है, जो ऑड नंबर है वो लेस देन 10 के अंदर ही हमें लेना है। All the odd number less than 10, तो यानी कि लेस देन 10 मीन्स 1, ऑड नंबर जो है 1, 3, 5, 7 एंड 9, ठीक है। तो लेस देन 10 है तो 10 से जो कम वाला ऑड नंबर है हमें उसका एक सेट बनाना है। तो हमें यहाँ पे टेबुलर फॉर्म में लिख दिया है, सॉरी, अ, रोस्टेड फॉर्म में यहाँ पे लिख दिया है। तो यहाँ पे हमने टेबुलर फॉर्म में लिखा है b is equal to उसका जो एलिमेंट्स है one three five seven nine. तो इस तरह से हमें क्या करना है, सेट बनाना है। तो सेट को हमने जो सेट हमने लिया है इसको हमने यहाँ पे कैपिटल लेटर लिया हुआ है और यहाँ पे जो सेट हमने लेंगे तो उसको हम जो जो सेट है उसको हम यहाँ पे स्मॉल लेटर भी ले सकते हैं या नंबर भी ले सकते हैं। तो अगर वन अगर बी में है तो आप इस तरह से भी लिख सकते हैं one belongs to B, three belongs to B, five belongs to B and seven belongs to B. तो आप इस तरह से भी लिख सकते हो, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँगी थ्री कौन सी सेट में है तो आप इस तरह से बोलोगे थ्री बिलोंग्स टू बी, यानी कि थ्री जो है वो बी के जो सेट है उसके अंदर थ्री एक मेंबर है, यानी कि एलिमेंट्स है, ठीक है। उसके बाद तो सेट बिल्डर फॉर्म क्या है? In the set builder form we list the properties satisfied by all the elements of the set, ठीक है। तो जो हम सेट लेते हैं उसका जो एलिमेंट्स होता है वो सेल प्रॉपर्टीज होता है वो सेटिस्फाई होना चाहिए सेट बिल्डर फॉर्म में। अगर हम यहाँ पे फॉर एग्जांपल लेंगे, फॉर एग्जांपल हम लेते हैं सेट बिल्डर फॉर्म में, for example A is equal to, आपको अगर सेट बिल्डर फॉर्म बनाना है तो यहाँ पे टेबुलर फॉर्म में होता है, आप इसको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है। One two three four five six seven यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो आप इसको क्या करना है, सेट बिल्डर फॉर्म में, में लिखा है। तो यहाँ पे x बिलोंग्स टू, यानी कि x such that x, x belongs to n, तो n यानी कि नेचुरल नंबर, ये जो सारी नंबर है वो नेचुरल नंबर है and, and x less than eight है, क्योंकि यहाँ पे जो नेचुरल नंबर हमने लिया हुआ है ये सारी नंबर एट से कम है। तो यहाँ पे अगर हम यहाँ पे आपको दिया गया होगा x such that x belongs to n and x less than eight दिया गया होगा, तो आपका टेबुलर फॉर्म क्या होगा, one two three four five six seven, क्योंकि एट से कम लिया हुआ है। उसी तरह से अगर हमें लेना है b is equal to one two four seven fourteen twenty eight, तो इसका हमने किस तरह से लिखना है, b is equal to x such that x belongs to n, ये भी एक नेचुरल नंबर है, x is the factor of twenty eight, twenty eight का यहाँ पे सारे फैक्टर दिया गया है, तो यहाँ पे आप लिखना है and, and x is a factor of ट्वेंटी एट और आपको इसको कर्ली ब्रैकेट में फिलअप करना है, ठीक है। तो इसी तरह से आपको क्या करना है, जो टैबुलर फॉर्म होता है उसी तरह सेट बिल्डर फॉर्म होता है उसको आप क्या करना है, इसी तरह से आपको थियोरिटिकली इसको फॉर्म फिलअप करना है। तो उसके बाद ए और एक सेट आता है जिसका नाम है एम्प्टी सेट, एम्प्टी सेट, और इसको हम क्या कहते हैं, नॉल सेट भी बोलते हैं, ठीक है। तो एम्प्टी और नॉल सेट, एम्प्टी का मतलब क्या होता है, खाली होता है। तो जो सेट में कोई भी एलिमेंट नहीं होता है उसको हम क्या कहते हैं, नॉल या एम्प्टी सेट बोलते हैं। A set having no elements is known as null set और एम्प्टी सेट। तो उसको हम डिनोट करते हैं, इसको हम डिनोट करते हैं फाई और सिर्फ कर्ली ब्रैकेट में, जिसमें भी कोई भी एलिमेंट्स नहीं हो, उसको हम फाई और सिर्फ कर्ली ब्रैकेट में उसको डिनोट करते हैं। जैसे कि अगर मैं एक एग्जांपल लूँगी, x such that x belongs to n, belongs to n and two less than x less than three, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, ये तो एक सेट बिल्डर फॉर्म हो गया है, हो जाता है, लेकिन उसका एलिमेंट्स क्या आता है, टू से बड़ा थ्री से कम, कोई नेचुरल नंबर है क्या, यहाँ पे नेचुरल नंबर दिया गया है, एन दिया गया है। अगर यहाँ पे एन ना दिया गया होगा तो यहाँ पे नंबर्स आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे नेचुरल नंबर दिया गया है, टू से ज़्यादा और थ्री से कम कोई भी नंबर नहीं है, तो ये आ जाएगा नॉल सेट यानी कि एम्प्टी सेट के अंदर। उसी तरह से और एक एग्जाम्पल हम लेते हैं, x such that x belongs to, uh, x such that x, uh, x is a, x is a, um, number, x is a number, x not equal to x। तो आप x की एक इस तरह की नंबर आप लेंगे जो कि x not equal to x होगा। तो इस तरह से तो कोई भी नंबर नहीं है कि a से कंपेयर करने वाले अगर नंबर आप a लोगे तो वो क्या होगा, नॉल ही होगा। तो ये आ जाता है एम्प्टी सेट यानी कि फाई सेट, ठीक है। उसी तरह से अगर हम लेंगे, अ, x such that x, uh, x belongs to R and x square is equal to minus one, ठीक है। तो x square is equal to minus one हो सकता है, क्योंकि हमने पहले भी जान चुके हैं कि अगर हम एक माइनस को, अगर एक नेगेटिव को दो बार अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं वो पॉजिटिव आता है, और यहाँ पे x एक ऐसी नंबर हमें लेना है जो कि स्क्वायर हो और उसका आंसर माइनस हो, उस तरह की नंबर हमें नहीं मिल रहा है, यानी कि नहीं मिलेगी क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर है। अगर क्यूब होता तो यहाँ पे माइनस आता, लेकिन यहाँ पे स्क्वायर है तो यहाँ पे पॉसिबल ही नहीं है माइनस आने की, तो ये एक फाई सेट है यानी कि एम्प्टी सेट है, ठीक है। उसके बाद हम आएँगे singleton set. Singleton set, single means क्या होता है, तो सिंगल का मतलब क्या होता है, एक ही होता है। तो जो सेट में एक ही एलिमेंट हो उसको हम सिंगलटन सेट कहते हैं। तो the set having only one element is known as the singleton set. जैसे कि हमने यहाँ पे एग्जाम्पल ले लिया है, फॉर एग्जाम्पल हम लेते हैं x such that x belongs to z, z जो होता है वो कॉम्प्लेक्स नंबर की होता है, ठीक है। And x plus four is equal to zero is equal to zero. और यहाँ पे अगर हम x such that x belongs to z and x plus four is equal to zero, तो यानी कि यहाँ पे x का वैल्यू हमें निकालना है, x plus four is equal to zero, तो x का वैल्यू कितना आता है, माइनस फोर, यानी कि एक ही वैल्यू आता है x का। तो अगर हम यहाँ पे सेट बिल्डर फॉर्म में लिखेंगे, यानी कि सेट सॉरी टेबुलर फॉर्म में लिखेंगे तो माइनस फोर ही एक नंबर आएगा x का जो वैल्यू है। तो यहाँ पे हमें कितना एलिमेंट मिला, एक ही एलिमेंट मिला, तो इसको हम क्या बोलते हैं, सिंगलटन सेट बोलते हैं। उसी तरह से finite and infinite. Finite means कौन, जिसको हम गिन सकते हैं, और इनफाइनाइट का मीन्स क्या होता है, जिसको हम काउंट नहीं कर सकते या गिन नहीं सकते, उसको हम इनफाइनाइट बोलते हैं। तो अगर फॉर एग्जांपल हम लेंगे यहाँ पे फाइनाइट एंड इनफाइनाइट सेट, ठीक है, उसका एग्जांपल मैं लेती हूँ अभी एक, let A is equal to 2 4 6 8 10 12। यहाँ पे जो काउंट इनफाइनाइट सेट का जो अगर हम लेंगे तो n ऑफ ए हम लेंगे, अगर हम काउंटेबल होता है तो हमें n से इसको डिफाइन करते हैं as the denoted by n of A, ठीक है। अगर हम इसको फाइंड आउट कर सकते हैं, यहाँ पे हम गिन सकते हैं, यहाँ पे एलिमेंट कितना है, 1 2 3 4 5 6, यानी कि 6 एलिमेंट है, यानी कि ये एक फाइनाइट सेट है।
ठीक है, तो उसके बाद हम अगर हम लेंगे the set of all person on earth in finite set, अगर, uh, इज ए फाइनाइट सेट, अगर हम यहाँ पे आपको बोलेंगे अगर अर्थ में जितने भी पर्सन है उनको काउंट करके आपको बताओ, तो ये एक इनफाइनाइट सेट है, हम इसको गिन नहीं सकते, तो ये एक इनफाइनाइट सेट होगा। तो आपको अगर मैं बत-, बताऊंगी the set of all elements of earth, तो, अ, the set of all, uh, animals on the earth, तो अगर जो अर्थ में सारी, uh, जो एनिमल्स रहते हैं उनको आप गिन के बताओ तो आप इसको गिन नहीं सकते, तो उसको हम क्या कहते हैं, इनफाइनाइट सेट। तो उसके बाद आता है इक्वल सेट। इक्वल का मतलब क्या होता है, सेम होता है, सेम सेम, जिसके ए में सेम होता है बी में अगर सेट सेम हो, एलिमेंट सेम हो तो इसको इक्वल सेट बोलते हैं। तो नेक्स्ट आता है इक्वल सेट, ठीक है। इक्वल सेट मतलब ए में जितनी एलिमेंट है, माने, अ, यानी कि ए में अगर वन टू है तो अगर बी में एलिमेंट वन टू है तो एलिमेंट सेम है, यहाँ पे भी वन टू है और यहाँ पे भी वन टू है, यानी कि ये एक इक्वल सेट है। फॉर एग्जांपल मैं दे रही हूँ, अ, A is equal to set of letter in the word, in the word follow, ठीक है। एक फॉलो एक वर्ड लिया हुआ है, इसमें से एक एक लेटर हमें उसको सेट में लेना है, यानी कि ए में जो सेट आता है वो आता है एफ ओ एल डब्ल्यू, चार ही होता है क्योंकि एल एल यहाँ पे डब्ल्यू है, ओ यहाँ पे डबल है, तो यहाँ पे मैंने सिंगल ले लिया है। उसी तरह से बी का सेट होता है set of all letter, set of letter in the word, in the word wolf. तो वॉल्फ में जो सेट होता है, बी का जो सेट है वो डब्ल्यू ओ एल एफ, यानी कि ए में जो जो लेटर है बी में वही वही लेटर है, यानी कि ए और बी एक इक्वल सेट है, A equal to B, A equal to B. तो ए और बी जो है वो एक इक्वल सेट होता है, ठीक है। तो इसी तरह से अगर कोई कोई सेट में अगर सेम एलिमेंट्स आता है तो अगर आपको पूछा गया होगा तो ये जो सेट है ये इक्वल सेट है या इन्फिनाइट सेट है, तो कोई ये सेट है या नहीं, ट्रू और फॉल्स में आपको इस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो आप इसमें अगर इक्वल हो तो आप ट्रू लिखो, अगर इक्वल नहीं है तो आप फॉल्स लिख सकते हो। उसके बाद आता है इक्विवेलेंट सेट। इक्विवेलेंट सेट का मतलब क्या होता है, कितनी एलिमेंट, इक्वल का मतलब क्या है, जो जो ए में है वो वो बी में भी है, लेकिन इक्विवेलेंट में जो है वो कितना नंबर है, ठीक है। इक्विवेलेंट का मतलब क्या होता है, इक्विवेलेंट सेट। इक्वल और इक्विवेलेंट में यही डिफरेंट है। इक्वल में क्या होता है, इक्वल में क्या होता है, ए में अगर ए बी सी होता है, बी में भी क्या होता है, सी बी ए, यानी कि इक्वल होता है, ठीक है, एलिमेंट सेम होता है। लेकिन इक्विवेलेंट में क्या होता है, नंबर सेम होना चाहिए, यानी कि जो आप काउंट करते हो इक्वेशंस में वो सेम होना चाहिए। जैसे कि हमने इक्विवेलेंट सेट में ए का जो सेट हमने लिया हुआ है वन थ्री फाइव और बी का जो सेट हमने लिया हुआ है टू फोर सिक्स, ठीक है। तो ए में अगर हम एलिमेंट्स काउंट करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, N of, N of A is equal to three, उसी तरह से N of B is equal to three. तो अगर एलिमेंट सेम हो तो उसको हम इक्विवेलेंट सेट बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने सेट की सारी, सेट क्या है तो उसको हम कौन-कौन सी, अ, वो जो डिस्क्राइब कर सकते हैं, किन दो चीज, दो मेथड में हम इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं। उसके बाद हमने जाना कि जो सेट टेबुलर फॉर्म और सेट बिल्डर फॉर्म, तो उसको हम किस तरह से हमने लिखना है और उसको किस तरह से सेटिस्फाई करना है। उसके बाद हमने एम्प्टी सेट और नॉल सेट भी हमने पढ़ा हुआ, पढ़ा और सिंगलटन सेट, इक्वल सेट, तो हमने पूरी जानकारी ले लिया है सेट किसे कहते हैं और सेट के कितने टाइप होते हैं। और अगली वीडियो में मैं आपको उसका जो यूनियन और इंटरसेक्शन की सारी जो किस तरह से हमें इसको निकालना है ये मैं बताऊंगी। तो अगर आपकी, आज की वीडियो आपकी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरी वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू।